How to fix
Samsung M10s
Headphone symbol problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है हेडफोन सिंबल प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, अगर दोस्तों हेडफोन सिंबल जो है आपका स्टक हो जाते हैं, अगर स्टक हो गया है, ठीक है, और जा नहीं रहा है, तो उसको कैसे कैसे करके आप फिक्स कर सकते हैं, ये सब दोस्तों इस वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। कई सारे डिवाइसेस ऐसा होते हैं जो कि हेडफोन सिंबल प्रॉब्लम फेस करते हैं। ठीक है, उनके जो डिवाइसेस होते हैं उसमें हेडफोन सिंबल स्टक हो जाते हैं और हेडफोन सिंबल जो कि है यहाँ पे जाते नहीं है। ठीक है, तो अगर दोस्तों आपको भी ऐसा प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो को देखें और सॉल्यूशन को फॉलो करें। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जो हेडफोन सिंबल का प्रॉब्लम है, जो इशू है, ठीक है, हेडफोन सिंबल का, तो उसको सबसे पहले कैसे फिक्स कर सकते हैं। पहले तो दोस्तों आप अपने हेडफोन जैक जो है जिसमें प्लग करते हैं आप, ठीक है, मोबाइल पे जो छेद होते हैं हेडफोन प्लग करने का, उसको साफ़ करके देखिए। ठीक है, आप एक ईयरबड ले सकते हैं, उससे आप साफ़ कर सकते हैं। ठीक है, तो थोड़ा सा साफ़ करके देखिए, कई बार कचरा वगैरह चले जाते हैं या फिर बहुत डस्ट चले जाते हैं तो उसके वजह से प्रॉब्लम इशू आ जाते हैं। तो आपको साफ़ करके देखना है और जो हेडफोन आप यूज़ कर रहे हैं वो चेक करके देखिए वर्किंग कंडीशन पे है या नहीं है, सपोर्टेड हेडफोन है या नहीं है, वो आप चेक करें एंड देन देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं होता है। सॉल्व हो जाना चाहिए दोस्तों, अगर सॉल्व हो जाते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं होते तो आप अपने हेडफोन को जो है अच्छे से एक बार ज़ोर से प्लग कीजिए और ज़ोर से आप उसको बाहर पे भी निकाल लीजिए। ठीक है, जैसे कि हम नॉर्मली करते हैं कई बार। ठीक है, तो आपको दोस्तों ये जो चीज़ है फास्ट में करना होगा। एक बार जो है आप स्पीड से जो है अपने ईयरफोन को प्लग कीजिए और स्पीड से जो है आप उसको बाहर पे निकाल भी दीजिए। कई बार दोस्तों ऐसा बेसिक सॉल्यूशन करने से प्रॉब्लम चले जाते हैं। ठीक है, मैं आपको ये सजेस्ट कर रहा हूँ इसलिए क्योंकि दोस्तों काम करते हैं ये सब सॉल्यूशन। ठीक है, चाहे तो आप एक बार अपने मोबाइल को रिस्टार्ट भी करके देखें, रिस्टार्ट करने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर सॉल्व हो जाते हैं ये सारे सॉल्यूशन करने के बाद आपका प्रॉब्लम तो अच्छी बात है, लेकिन मान लीजिए आपको अभी भी अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको करना क्या है। तो दोस्तों आप सेटिंग पर जाए, सॉफ्टवेयर अपडेट करें, ठीक है, सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों ये प्रॉब्लम अगर फिक्स्ड होना है तो वो फिक्स्ड हो जाएगा, ठीक है। तो चेक कीजिए सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं है। सॉफ्टवेयर अपडेट करना बहुत ही ज़रूरी है। सारे साथ आपका ब्लूटूथ वगैरह जो है बंद करके ही रखिए, ठीक है। और सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद चेक करके देखें, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। बाय एनी चांस अगर फिक्स नहीं होते हैं तो जाइए दोस्तों मोबाइल की सेटिंग पर, जनरल मैनेजमेंट को क्लिक करें और रीसेट ऑप्शन पे जाते हुए आपको फैक्ट्री डेटा सेलेक्ट करना है और अपने मोबाइल को फैक्ट्री डेटा रीसेट कर देना है। रीसेट पे क्लिक करें, मोबाइल पासवर्ड भर दे और उसके बाद फैक्ट्री डेटा रीसेट कर दीजिएगा। आप चाहे तो दोस्तों सर्विस सेंटर का भी मदद ले सकते हैं, ठीक है, वो आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करके देगा। लेकिन अगर आपको खुद से फिक्स करना है तो ये सारे सॉल्यूशन आप कीजिए, सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हेडफोन सिंबल प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.